हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा हिंदी का जो पेपर वायरल किया गया है, इसका यहाँ पे हल देखने वाले हैं, ठीक है। फ्रेंड्स, ये आपका मॉडल पेपर है जो यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड जो मॉडल पेपर होता है, इससे आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में मैक्सिमम सवाल आता है, ठीक है। 2023 में जो आपका बोर्ड का एग्ज़ाम हो चुका है, इसमें आपके मॉडल पेपर जो था उसमें से आपके मैक्सिमम सवाल आया था। तो आपको जो 2024 में बोर्ड का एग्ज़ाम 22 फरवरी को आपका हिंदी का जो पेपर होने वाला है, उसमें आप सभी का मैक्सिमम सवाल मॉडल पेपर से आता है। फ्रेंड्स, आप इस मॉडल पेपर को एक दो बार देख के सभी प्रश्नों को आप क्लियर करके बोर्ड के एग्ज़ाम में ज़रूर जाइएगा। यदि 22 फरवरी को आपका पेपर है तो आप 21 फरवरी के रात को इस पेपर को भी देख लेते हैं तो आपको गारंटी देते हैं कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में मैक्सिमम नंबर ला सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और फ्रेंड्स इसमें जितने भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को आपको बताते हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपका जो बोर्ड एग्ज़ाम में आपको पेपर हल करने के लिए जो समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। आपको जो पूर्णांक रहेगा सत्तर नंबर का रहेगा। इसके जो निर्देश दिए गए हैं, इस निर्देश को आप पहले से जानते रहिए, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में आपका किसी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो इस निर्देश से संबंधित, ठीक है। देखिए, पहला क्या है कि आपको जो प्रश्न पत्र मिलेगा, तो इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए टोटल पंद्रह मिनट का एक्स्ट्रा समय मिलता है, ठीक है। अब प्रश्न पत्र में दो खंड हो गए, खंड अ होगा और खंड ब होगा। खंड अ में क्या हो गया कि 20 नंबर का क्या होगा, बहुविकल्पी प्रश्न होगा, जिसे आपको क्या करना होगा, ओ एम आर सीट पर हल करना होगा। और देखिए, ओ एम आर सीट हल करने के लिए आप दो पेन का प्रयोग कर सकते हैं, एक नीले पेन का, एक काले पेन का, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, खंड अ में जो बहुविकल्पी प्रश्न है और प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहेगा, जिसे ओ एम आर सीट पर करना रहेगा, ठीक है। अब इन निर्देशों को समझ लीजिए। अब चलिए प्रश्न को आप सभी को बताते हैं कि कौन सा प्रश्न आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। देखिए, 2024 के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो वायरल पेपर है, आपके सभी मॉडल पेपर है, तो सभी मॉडल पेपर आप सभी को हल करा रहे हैं, उन सभी मॉडल पेपरों को जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए बहुविकल्पी प्रश्न है जिसमें खंड अ है, टोटल 20 बहुविकल्पी प्रश्न है और पूर्णांक इसका कितना है, 20 नंबर का है। आपका देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं। इसको जरूर याद रखिएगा कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं, ये द्विवेदी युग के, किसके हैं, तो द्विवेदी युग के। तो बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं, द्विवेदी युग। फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में साथ में लिख सकते हैं, ठीक है, जिससे प्रश्न आप ज़्यादा क्लियर कर सकते हैं। देखिए, दूसरा नंबर का है कि चिंतामणि किस विधा की रचना है। यहाँ पे आपको याद होना चाहिए कि चिंतामणि के रचयिता कौन है और चिंतामणि किस विधा की रचना है, ठीक है। तो चिंतामणि क्या है, आपका एक निबंध है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए आप तीसरा नंबर का कि गबन किसकी रचना है, यानी गबन किसके द्वारा लिखा गया है। देखिए गबन जो लिखा गया है मुंशी प्रेमचंद्र के द्वारा लिखा गया है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, ठीक है। चौथा नंबर का देखिए, शुक्ल युग की समय अवधि क्या है। तो जो शुक्ल युग की जो समय अवधि मानी जाती है उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक के बीच के समय जो है शुक्ल युग का समय है। तो इसका सही जवाब बे वाला सही हो जाएगा आपका, ठीक है। आपका अगला नंबर का सवाल देखिए पांचवा नंबर का क्या है, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है, ठीक है। तो नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है, तो ये एक आत्मकथा है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपका क्या है कि प्रिय प्रवास किस युग की रचना है, यानी प्रिय प्रवास किस युग की रचना है। तो चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं। देखिए प्रिय प्रवास आपका द्विवेदी युग का है। प्रिय प्रवास आपसे पूछा है तो प्रिय प्रवास जो होता है द्विवेदी युग की रचना है, ठीक है, मतलब द्विवेदी युग का है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सातवां नंबर का क्या है कि मधुशाला किसकी रचना है। आपको बताना है कि जो मधुशाला है किसकी रचना है। ऑप्शन को ध्यान से देख लीजिए आप। तो मधुशाला जो है हरिवंश राय बच्चन की है। किसका है, तो हरिवंश राय बच्चन की है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, भारत भारती किसकी रचना है। ऑप्शन को ध्यान से देखिए और आंसर दीजिए आप। तो भारत भारती जो है मैथिली शरण गुप्त की रचना है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके जाइए, ठीक है। नौवां नंबर के देखिए, आधुनिक काल कब से कब तक माना जाता है। आधुनिक काल का समय कब से कब तक है। देखिए आधुनिक काल का जो समय है अट्ठारह सौ तिरालीस से लेकर अब तक का जो समय है आधुनिक काल के अंतर्गत आता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आपका दसवां नंबर का सवाल क्या है कि मतीराम किस युग के कवि है, यानी मतीराम के बारे में आप सभी को बताना है कि मतीराम जो है किस युग के कवि है। देखिए जो मतीराम है आपके रीतिकाल के कवि है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपका अगला प्रश्न क्या है कि हास्य रस जो है, हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है। यहाँ हास्य रस का अस्थायी भाव बताना है आपको, ठीक है। तो हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है, हास होता है। क्या होता है, हास होता है, ठीक है। इसके अलावा करुण रस का आप जरूर याद रखिएगा, करुण रस का अस्थायी भाव क्या होता है, तो शोक होता है, ठीक है। दो प्रश्न को यहाँ से जरूर याद रखिए। अगला प्रश्न देखिए आप यहाँ पे बारह नंबर का कि सोहत ओढ़े पीत पात श्याम सलोने गात मनो नीलमणि शैल पर आता प्रयोग प्रभात, उपयुक्त में से अलंकार बताना है। यहाँ पे देखिए आपका जब आपके वाक्य में मनो जनु जनो ये शब्द आता है तो ये आपका एक उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। कौन सा अलंकार होता है, तो उत्प्रेक्षा अलंकार। तो देखिए उत्प्रेक्षा अलंकार इसमें कौन सा होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपका अगला तेरहवां नंबर का क्या है कि रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं। तो रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं, तो टोटल चार चरण होते हैं। किसका, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? ठीक है, तो उपसर्ग का मतलब होता है कि जो शब्द दिया रहता है उसके प्रारंभ में कौन सा अक्षर या शब्द जुड़ा रहता है उसे ही उपसर्ग कहते हैं। देखिए आकर्षण में क्या जुड़ा है आपका, आ जुड़ा है ना, तो यहाँ पे आकर्षण आ जुड़ा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा उपसर्ग आ, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला देखिए, रचना के आधार पर वाक्य कितने भेद है? आपको बताना है कि रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं। ठीक है, रचना के आधार पर आपके वाक्य जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? सरल वाक्य होता है, संयुक्त वाक्य होता है, मिश्रित वाक्य होता है। ठीक है, रचना के आधार पर कितने वाक्य के भेद है? तो तीन है, इसको जरूर याद रखिएगा। पीताम्बर में कौन सा समास है? ठीक है, तो पीताम्बर में देखिए इसका जब करेंगे आप संधि विच्छेद तो पीताम्बर का होगा पीला है अंबर जिसका, इस तरह होता है। इसमें कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास होगा। कौन सा होगा? बहुव्रीहि समास होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब अगला देखिए, आंसू का तत्सम रूप बताना है कि आंसू का तत्सम रूप क्या होगा। तो चलिए इसके ऑप्शन को पहले देखते हैं। देखिए ऑप्शन दिया है अश्रु होगा, अंशु होगा, रोना होगा या आँख होगा। तो आंसू जो होता है उसका तत्सम रूप क्या होता है? तो अश्रु होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारहवां देखिए, कर्तृवाच्य में किसकी प्रधानता होती है? देखिए कर्तृवाच्य में कर्ता की प्रधानता, या कर्तृवाच्य ना, कर्ति मतलब कर्तृवाच्य मतलब कर्ता होता है, कर्तृवाच्य मतलब कर्ता। तो कर्तृवाच्य में किसकी प्रधानता है? तो कर्ता की प्रधानता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ठीक है, और उन्नीसवां नंबर का सवाल देखिए, ताभ्य शब्द में वचन और विभक्ति बताना है कि ताभ्य जो है इसमें विभक्ति और वचन कौन सा है। तो ताभ्य में आपका चतुर्थी विभक्ति बहुवचन होता है। तो चतुर्थी विभक्ति कौन सा होता है? चतुर्थी विभक्ति बहुवचन। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला देखिए, निम्नलिखित में से सर्वनाम कौन सा है? तो सर्वनाम का मतलब होता है कि संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्द को क्या कहते हैं? सर्वनाम कहते हैं। तो सर्वनाम में आपके क्या होता है? वह होता है, मैं होता है, ठीक है, इस तरह तुम होता है, वे लोग होता है, ये सब सर्वनाम होते हैं। यहाँ पे वह दिया है तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, ये बीस बहुविकल्पी प्रश्न थे, इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिए। अब यहाँ पे आप सभी को वर्णात्मक प्रश्न बता देते हैं, इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार करके जाइएगा। देखिए आपका इन प्रश्नों को देखने से आपको ये पता चलेगा कि कौन सा प्रश्न कितने नंबर का आता है। ठीक है, और यही सभी प्रश्नों का आप जरूर तैयार करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। देखिए पहला है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। टोटल कितने नंबर का है? छः। तीन प्रश्न पूछेगा, प्रत्येक दो दो नंबर का रहेगा, इसका मतलब ये होता है। ठीक है, टोटल छः नंबर का है। आपको क्या करना है कि इसको यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको नीचे तीन प्रश्न दिया रहेगा कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ आपको लिखना, क्या लिखना है? संदर्भ लिखेंगे तो इस पर दो नंबर मिलेगा। इसके अलावा गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे तो इस पर भी दो नंबर मिलने वाला है आपको।
लेखन के, लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं, इसका आंसर लिखेंगे तो दो नंबर, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपका अथवा में दिया है, ये प्रश्न नहीं आ रहा है तो अथवा में दिया है, इस प्रश्न को आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक आप पूरे वाक्य को पढ़िएगा, पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, संदर्भ लिखना है, फिर रेखांकित जो यहाँ से यहाँ तक जो रेखांकित किया गया है इसका क्या करना है, आपको पूरा आंसर लिखना है, यानी रेखांकित अंश का क्या करना है, भाव स्पष्ट करना है। इसके अलावा ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है, तो ठीक है, टोटल छः नंबर का दो प्रश्न थे, दोनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना है, ठीक है। अगला देखिए प्रश्न आपका क्या है कि दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर देना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा, छः नंबर का। तो आपको क्या करना है, ये पूरा चरण कमल बंदो हरिराई जाकी कृपा पंगु गिरी लौह। इसके अलावा देखिए आपका क्या है, पूरे पद्यांश को यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसमें भी क्या करना है, संदर्भ लिखना है और रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। उपयुक्त में कौन सा अलंकार प्रयोग किया गया है, दो नंबर इस पर मिलने वाला है, दो नंबर इस पे, दो नंबर इसमें, टोटल कितने नंबर मिलेंगे, छः नंबर, तीनों का आंसर देते हैं तो। अथवा में देखिए दिया है, यहाँ से लेके इस वाक्य को पढ़ना, इसमें भी क्या करना है, आपको संदर्भ, व्याख्या और मनु मंजुल कंज कली में अलंकार बताना है। टोटल छः नंबर का, तो दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न आप करना रहता है बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। अगला देखिए तीसरा नंबर का क्या है कि आपका संस्कृत से संबंधित जो गद्यांश और पद्यांश देते हैं, जो संस्कृत का गद्यांश देता है इसमें भी क्या करना रहता है कि आपको संदर्भ लिखना है और इसका हिंदी में अनुवाद करना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक आपको संस्कृत में पढ़ना रहता है, इसका क्या करना है कि आपको संदर्भ लिखना है, इसके साथ में इसका क्या करना है, आपको हिंदी में अनुवाद करना रहेगा। टोटल पाँच नंबर का रहेगा। इसके अलावा अथवा में दिया है, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे वाक्य को पढ़िएगा, पढ़ने के बाद क्या करना है, आपको संदर्भ लिख दीजिए और इसका क्या कर दीजिए, हिंदी में अनुवाद कर दीजिए। अगला प्रश्न रहेगा पद्यांश से संबंधित। पद्यांश से संबंधित जो रहेगा आपको संदर्भ और हिंदी में अनुवाद करना रहता है, टोटल पाँच नंबर का रहेगा। आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है, इसमें से आपको आंसर देना रहेगा। या अथवा में दिया है संदर्भ सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे भवन्तु सन्तु निरामया, पूरा यहाँ तक पढ़िए, इसका संदर्भ लिखिए और हिंदी में अनुवाद कीजिए। टोटल कितने नंबर मिल जाएंगे, टोटल पाँच नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए कैसे आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा। अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से एक का उत्तर आपको देना है। टोटल एक का उत्तर देंगे, टोटल तीन नंबर मिलने वाला है, ठीक है। कितने नंबर मिलेगा इस पे, तीन नंबर, ठीक है। देखिए ये खंड काव्य है, ठीक है। इस खंड काव्य में आपको पूरा इतने झ तक प्रश्न देगा, तो इस प्रकार से देख लीजिए टोटल कितने प्रश्न रहेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल नौ प्रश्न रहेगा। और टोटल नौ प्रश्नों में से आपको क्या करना है, सिर्फ एक का ही आंसर देना है, नौ को नहीं देना है। जिस जिला में ये खंडकाव्य पढ़ाया जाता होगा वही उस जिले के जो छात्र होंगे वही हल करेंगे। जैसे गाजीपुर के जितने भी छात्र हैं, गाजीपुर के जितने भी छात्र हैं उनको मुक्ति दूत करना रहता है, ठीक है। मुक्ति दूत खंड काव्य के आधार पर महात्मा गांधी जी का चरित्र चित्रण करना है। अब यहाँ पे देखिए पहला और दूसरा, इसमें भी दो प्रश्न दिया है, इन दोनों प्रश्नों में से सिर्फ एक का ही आंसर देना रहेगा, ठीक है।
और यदि आंसर देते हैं इस पर टोटल कितने नंबर मिलेगा, तीन नंबर आपको मिलने रहेगा। इसके अलावा जितने भी प्रश्न इसके आगे दिया है खंड काव्य से संबंधित सभी आपको छोड़ देना रहेगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का जो सवाल है छठवां नंबर का, लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना है, टोटल पाँच नंबर। तो आपका तीन जीवन परिचय दिया है, इन तीनों में से किसी एक का जीवन परिचय आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहेगा, ठीक है। इसके अलावा देख लिए आपको क्या करना है कि किसी एक कवि का जीवन परिचय लिखना है, तो तीन तीन जो रहेंगे आपका कवि रहेंगे, इन तीनों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना रहेगा, ये भी आपका पाँच नंबर का रहेगा। अब अगला सवाल देखिए, अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया, दो नंबर का रहेगा। आप कोई भी आप एक श्लोक लिख सकते हैं जो याद होगा। आठवां देखिए, किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। आपको क्या करना है कि संस्कृत में दिया रहेगा प्रश्न पूछा है, उसी का संस्कृत में आंसर देना रहेगा। दो प्रश्न आपको करना है, प्रत्येक दो नंबर है, मतलब कि एक प्रश्न एक नंबर का रहेगा, टोटल दो नंबर है, ठीक है। देखिए आपको इसमें कितने प्रश्न, देखिए एक प्रश्न संस्कृत में यहाँ पे दिया है, देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न, ये सब टोटल आपके संस्कृत में चार प्रश्न पूछे जाएंगे। चार में से क्या करना है, सिर्फ दो का ही आंसर आपको देना रहेगा बोर्ड के एग्जाम में, और सभी प्रश्न को छोड़ देना है, ठीक है। अब नौवां नंबर का देखिए सवाल कैसा आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है, तो निबंध से संबंधित आता है, जो टोटल कितना नंबर का रहेगा, सात नंबर का। यहाँ पे आपको चार निबंध देगा, इस तरह देगा, इसमें से किसी एक पर ही आपको क्या करना रहेगा, निबंध। तो इन चारों में से जिस पे आपको निबंध याद हो उसका आंसर आपके बोर्ड के एग्जाम में यदि लिखते हैं तो टोटल सात नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न देखिए, अपनी विषय रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखना, टोटल कितने नंबर का रहेगा, चार नंबर का। फ्रेंड्स ये आपके दो हज़ार चौबीस का जो बोर्ड एग्जाम होने वाला है उसके लिए नया सिलेबस में ऐड किया गया है, तो आपको पत्र से संबंधित जो है आप ज़रूर तैयार करके जाइएगा। हंड्रेड परसेंटेज आपको इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है पत्र, ठीक है। देखिए उत्तर मध्य रेलवे का एक शिकायत पत्र लिखिए, उसमें टिकट निरीक्षक द्वारा किए गए अभद्र व्यवहार का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो इन दोनों को आप जरूर, तो जितने भी प्रश्न आपको बताए हैं इन सभी प्रश्नों को आप बोर्ड के एग्जाम में जरूर तैयार करके जाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। आप लापरवाही एकदम मत कीजिएगा। जितने भी प्रश्न बताएं और जितने भी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया गया उन सभी मॉडल पेपरों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। आपके मैक्सिमम सवाल जो मॉडल पेपर उसी में से आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।